लेडी देना कमजोर बहुत होती है इम्मिनिटी वीक है शतावर चोण ये साब महिलाओं को देना चाहिए छोटे बच्चों को भी दो शतावर जो है ये दो तरह का होता है एक वाइट होता है एक पेले रंग को होता है अंपेले रंगवाला देते हैं जो ज़्यादा गुणकारी होता है शतावर चोड इतना जबरदस्त है शतावर चोड के बारे मैं बता रहूं सुन लो सब बहनों एक तो जिन बेटियों की ब्रेस्ट का विकास नहीं होता उनमें बड़ा डिप्रेशन रहता है क्योंकि ब्रेस जब पूरी विकसीत होती है तो लेडिस सुन्दर लगती है अब किसी भी महिला को बदसूरत तो दिखना नहीं है लेकिन ब्रेस्ट का विकास नहों किसी किसी की चेस्ट एकदम फ्लैट होती है फिर बहुत तरह कि शादी ब्याम में भी दिक्कत आती है उनको अच्छोद को घुपी पता ही नी उसको सलेबस में पड़ाये न को अब सादू बाबा है हमारे लिए लिए तो सब बेहन बेटिया बराबर हैं अपने बच्चों की तरह है इसलिए हम सब को बता रहें ने तो यह को पताता भी नी कि तो यह प्रानयम कराओ इससे ब्रेस्ट का विकास होता है पांस मिनट करा दो ने तो मैंने देखा बहुत बेटियां इससे डिप्रेशन में चली जाती है मैं सुन्दर नहीं लगती, मच्छी नहीं लगती, मेरी ब्रेस्ट बढ़ नहीं रहे यह मैं क्या करूँ, शतावर का चून यह है, यह पीली शतावर है, इसका फोटो भी हमने दिया वा है, शतावर चून सब बेटियों को और यह बच्चों की ग्रोथ भी अच्छी होती है इससे आजकल क्या करते हैं, आजकल लड़के, जवान लड़के तो प्रोटीन के पांच पांच हजार रुपए, दस दस हजार के डब्बे खरीद के लाते हैं, फिर हो मुसल्स बनाने के चकर में उपीते रहते हैं लड़कों को अश्वगंधा शतावर सफेद मुसली, यह मैं ताकत की दवाईउं के नाम पर कितना ब्रांती है जैंट्स को, आपके भी घर में जैंट्स हैं, आपके पती हैं, आपके फिर बच्चे भी होते हैं, कमजोरी जैंट्स के लिए अश्वगंधा शतावर सफेद मुसली, यह तीन, और लेडिज को केवल शतावर बस, इसके फायदे सुन लो, एक तो लिकोरिया दूर होता है, लिकोरिया के तीन कारण हैं, बड़े, एक तो जिन लेडिज का पेट खराब रहता हैं, उनको लिकोरिया होता है आप खुद पूछ लो, अपने परिवार में किसी भी बहु बेटी को पूछ लो, कौश्टिपेशन जिनको ज़्यादा होगा, उनको लिकोरिया की प्रब्लम होती है, जिनको पित्ता रहता है, गर्मी ज़्यादा होती है, उनको लिकोरिया होता है, और तीसरा किसी किसी को जेनेटिक लियु χोता है शतावर एक तो यह किसी भी करण से लिकोरिया है उसको ठीक करेगा ब्रेस्ट का विकास करेगा यह ब्रेस्ट में दूद भी आता इसे शतावर यह तो आजमाई वी चीज है यह पूरी क्लिनिकली ट्रायल करते हैं रिसर्च करते हैं यह आजमाई वी चीज है देखो जिन बेहनों को स्तनों में दूद नहीं आता किसी को भी बता देना शतावर और दूसरा जीरा जीरा को थोड़ा सा भून लेना हलका सा कड़ाई में हलका सा फिर उसका पाउडर का लेना तीन ग्राम शतावर का चोण दो ग्राम जीरा बस कितना बोला? तीन से पांच ग्राम मैकजीमम इसे ज़्यादा डाइजेस्ट नहीं होता है तीन से पांच गराम शतावर चोड़ दो गराम जीरा सुबह शाम दूद को साथ पिला दो मैंने कितनी बेहन बेटियों पर ये प्रियोक किया